Hey everyone, welcome to this video. आज हम एक कोरियन ड्रामे की उर्दू ट्रांसलेशन करने वाले हैं, जिस ड्रामे का नाम है उसे नहीं मालूम कि उसका अंधा महबूब जादुई दुनिया का बादशाह है। तो चलिए शुरू करते हैं। सीज़न की शुरुआत गौन नामी एक लड़की से होती है जो रो रही थी क्योंकि उसके पेरेंट्स पैसों के लिए उसकी शादी करवाने वाले थे। शादी के बाद गौन बहुत ज़्यादा डरी हुई होती है और एक कमरे में होती है जहां पीछे से एक लड़का उसके पास मास्क पहन के आता है और उसे एक एप्पल खाने को देता है। उसे जैसे ही गौन खाती है तो वो लड़का अपना मास्क उतार देता है और उस लड़के की आंखें ब्लू कलर की होती हैं और वो ब्लाइंड होता है। वो गौन से माफ़ी मांगता है और गौन उसे माफ़ी मांगने से मना करती है। उन दोनों में फिर थोड़ी बातें होती हैं और गौन उसके साथ कंफर्टेबल फील करती है। इसके बाद वक्त गुजरता हुआ नज़र आता है और गौन उस लड़की के साथ बहुत ज़्यादा खुश होती है। गौन की तो शक्ल नज़र आती है लेकिन उस लड़के की शक्ल हमें ब्लर नज़र आती है। इसी के साथ ही गौन की आँख खुल जाती है और हमें पता चलता है कि ये सब गौन का ख्वाब था जो उसे अक्सर नज़र आया करता था। दूसरी तरफ एक लड़का दिखाया जाता है जिसका नाम हेलन होता है। वो अपने असिस्टेंट्स के साथ होता है। उसके असिस्टेंट उसे आके बताते हैं कि उन्होंने उसकी न्यू आइडेंटिटी तैयार कर दी है। इसके बाद हमें ये कहानी बताई जा रही है कि कैसे अर्थ से दूर एक प्लेनेट हुआ करता था जिसके लोग जो फॉक्स बन सकते थे, इनके पास सुपर पावर्स थी। एक दिन इनको मालूम हुआ कि इनका प्लेनेट तबाह होने वाला है तो ये अपना प्लेनेट छोड़कर दूसरे प्लेनेट पर चले गए और जिनमें से एक अर्थ भी था। फिर हमें दोबारा हेलन को दिखाया जाता है और वहाँ हेलन के पास गॉन की पिक्चर और उसकी इंफॉर्मेशन होती है। फिर गॉन को दिखाया जाता है कि गॉन अपने फ्रेंड से मिलती है। गॉन एक पुअर फैमिली से बिलोंग करती है। गॉन का एक बॉयफ्रेंड जेलन होता है, वो बहुत ज़्यादा अमीर होता है और एब्रोड पढ़ने जा रहा होता है, लेकिन गॉन पुअर फैमिली से थी और वो इतनी इंटेलिजेंट भी नहीं थी, तो गॉन बाहर नहीं जा सकती और ये उसके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। अपने ऑफिस आ जाती है जहाँ वो एक न्यूज़ रिपोर्टर थी। हेलन गॉन के ऑफिस आ जाता है और उसके ऑफिस के बाहर उसका इंतज़ार करता है। यहाँ हमें पता चलता है कि हेलन ब्लाइंड होता है और जब गॉन उसे नज़र आती दिखाई देती है तो वो गॉन के पीछे जाता है और उसे जाकर कहता है कि मुझे सबवे जाना है, आप मेरी हेल्प कर देंगी? तो गॉन उसकी हेल्प करती है और वो जा रहे होते हैं तो एक चोर गॉन का पर्स लेके भाग जाता है। गॉन उसका पीछा करती है। हेलन अपने असिस्टेंट्स के साथ गाड़ी लेके गॉन के पास आता है और उसे अंदर बैठने के लिए कहता है। फिर गॉन गाड़ी में बैठ जाती है और वो चोर का पीछा करते हैं। आखिर चोर को पकड़ लेते हैं और गॉन का पर्स चोर से लेके उसे दे देते हैं।
गॉन उनका शुक्रिया अदा करती है और फिर वापस चली जाती है। घर पे हेलन गॉन के पिक्चर्स देखकर उसे याद करता है और यहाँ हमें बताया जाता है कि हेलन एक फॉक्स है जो 900 साल से ज़िंदा है। दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि जेलन की बर्थडे आने वाली होती है तो गॉन जेलन के लिए एक शर्ट लेने जाती है। स्टोर में हेल्पर गॉन से साइज़ का पूछती है तो गॉन को साइज़ मालूम नहीं होता और वो उसे सही से समझा नहीं पाती। एकदम उसकी नज़र हेलन पे पड़ती है तो वो सोचती है कि जेलिन और इसका साइज़ सेम ही होगा, तो वो उसके पास जाती है और उससे रिक्वेस्ट करती है कि आप मुझे ये शर्ट ट्राई करके दिखा सकते हैं, और हेलन मान जाता है और वो उसे शर्ट ट्राई करके दिखाता है। फिर गॉन पे करने जाती है तो उसके अकाउंट में इतने पैसे नहीं होते, तो वो एटीएम जाती है और पैसे चेक करती है। पीछे से हेलन वो शर्ट बाय कर लेता है और जब गॉन वापस आती है और उसे पता चलता है कि हेलन ने वो शर्ट बाय कर ली है तो वो उससे लड़ने लग जाती है, लेकिन हेलन उसकी बातें इग्नोर करके जाने लगता है और गॉन उसे रोकती है तो हेलन के ग्लासेस गिर जाते हैं और गॉन उस ब्लू आइज़ देख लेती है। हेलन फ़ौरन आंखों पर हाथ रख के ग्लासेस पहन लेता है और वहाँ से चला जाता है। घर आने के बाद हेलन अपने असिस्टेंट कॉन को एक एप्पल देता है जिसमें उसका ब्लड था और उसे कहता है कि ये गॉन तक पहुंचा दो, गॉन ने उसकी आंखें देख ली हैं तो उसकी तबीयत ख़राब हो जाएगी। और दूसरी तरफ वाकई गॉन की तबीयत ख़राब हो जाती है जिसकी वजह से वो याओ के कैफ़े में रेस्ट करने जाती है। कौन वहाँ जाके गॉन को एप्पल देता है और कहता है कि हम डॉक्टर्स हैं, तुम ये एप्पल खाकर ठीक हो जाओगी। लेकिन गॉन वहाँ से चली जाती है और उसके बाद वो डॉक्टर के पास जाती है और वो डॉक्टर उसकी बीमारी के लिए उसे कोई दवा नहीं दे पाते। फिर दिखाया जाता है कि जेलन के बर्थडे का दिन आ जाता है और गॉन उसके घर जाती है और उसे शर्ट देती है। वहाँ वो देखती है कि जेलन की मॉम टियान से बहुत खुश हैं तो उसे अच्छा नहीं लगता और वह ये देख के बहुत ज़्यादा सैड हो जाती है और घर आ जाती है। फिर गुआन अपने बॉस के कहने पे छुप के हेलन के घर की पिक्चर्स लेती है क्योंकि हेलन बहुत अमीर था और किसी को उसके बारे में नहीं पता था। वो पिक्चर्स ले रही होती है कि हेलन उसे देख लेता है। वो हेलन को देख के एकदम गिरने लगती है और एकदम बेहोश हो जाती है। हेलन उसे उठा के घर के अंदर ले आता है और उसे एप्पल का एक स्लाइस खिला देता है। फिर कुछ देर बाद गॉन को होश आता है तो वो हेलन को पूल के पास चेयर पे लेटा देखती है और उसके पास जाती है तो हेलन अपनी आंखें खोल लेता है। गॉन उससे पूछती है तुम ब्लाइंड नहीं हो? तो हेलन उसे बताता है कि उसे ऐसी बीमारी है कि वो सिर्फ रात में देख सकता है। अचानक हेलन को चक्कर आने लगते हैं और वो चेयर पे बैठ जाती है और फिर वहीं सो जाती है। सुबह उसकी आंख हेलन के घर के अंदर खुलती है। फिर तुषान उसके पास आती है और उसके लिए कपड़े लाती है।
और एक कार्ड दे के चली जाती है। तुशान फॉक्स क्लाइम की प्रिंसेस है। गॉन जब ऑफिस वापस जाने लगती है तो वो कार्ड खोलती है और उसमें उसे प्राइवेट ऑप्शन का इनविटेशन मिलता है। गॉन याओजू के कैफ़े में उससे मिलने जाती है, जहां येन कॉइन के साथ वहां आ जाता है। दोनों गॉन को एक ड्रेस देते हैं और हेलेन के पास जाने का कहते हैं, जिसके बदले में हेलेन उसे इंटरव्यू देगा, तो गॉन मान जाती है। इसके बीच में एक पास्ट का सीन दिखाया जाता है, जहां हेलेन ने गॉन को एक ब्रेसलेट गिफ्ट किया था। उसमें एक स्पेशल बीड था जो गॉन के पहनते ही चमकने लगा। ये बीड हेलेन की फैमिली का एंसेस्ट्रल टोकन था, जो ये लोग सिर्फ अपने सच्चे प्यार को देते थे। अब प्रेजेंट दिखाया जाता है कि वही बीड ऑप्शन में सेल होने वाला था, इसीलिए हेलेन उसे अपने असिस्टेंट के साथ चुराने का प्लान करता है और वो नेकलेस चुरा लेता है। गॉन अच्छे से तैयार होकर हेलेन के पास जाती है। हेलेन वहाँ गॉन को नेकलेस पहनाता है, लेकिन जब वो नेकलेस पहनाता है तो बीड ग्लो नहीं करता, तो हेलेन को गुस्सा आ जाता है और वो घर चला जाता है। फिर दिखाया जाता है कि हेलेन से उसका एडॉप्टेड भाई सॉन्ग मिलने आता है और हेलेन उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। सॉन्ग हेलेन से उनसे डैड से मिलने का कहता है और हेलेन साफ मना कर देता है। फिर सॉन्ग तुशान से मिलता है और उससे फ्लर्ट करता है और उसे शादी की बात भी करता है, जिस पर तुशान खामोश ही रहती है। दूसरी तरफ जेलन गॉन से सीरियस नहीं होता और वो टियान से फ्लर्ट करने लगता है और टियान उसे मना कर देती है कि तुम गॉन को धोखा दे रहे हो, लेकिन वो नहीं सुनता और उसे एक रेस्टोरेंट में डिनर के लिए इनवाइट करता है। टियान मना कर देती है, लेकिन फिर भी वहाँ आ जाता है और उसका इंतज़ार करता है। काफ़ी इंतज़ार के बाद वो वहाँ से जाने लगता है और जैसे ही वो जाने के लिए दरवाजे पे जाता है तो वहाँ टियान आ जाती है और वो दोनों एक दूसरे को मुस्कुरा कर देखते हैं। दूसरी तरफ हेलेन इंटरव्यू के लिए गॉन के पास आता है। इंटरव्यू में वो उसे फॉक्स लाइम के बारे में बताता है और कहता है कि वो खाने में सिर्फ नेचुरल फ्लावर्स खाता है। इसकी बातें सुन के गॉन को डर लगने लगता है और वो हेलेन से बहाना करके बाहर चली जाती है। हेलेन उसके पीछे आता है तो गॉन इंटरव्यू वहीं ख़त्म करने का कह के चली जाती है। अगले दिन वो सब बातें यूजो को बताती है और वो हेलेन को अवॉइड करती है और हेलेन उसे ज़बरदस्ती बात करने की कोशिश करता है और एक क्लब में उसे बाहर लेके जाने लगता है। तो गॉन ज़ोर ज़ोर से बोलती है तो जेलन आ जाता है और वो हेलेन से कहता है कि मैं इसका बॉयफ्रेंड हूँ और तुम इससे दूर रहो। तो ये सुन के हेलेन गुस्सा हो जाता है। इसके बाद गॉन हेलेन से मिलने का फैसला करती है और उसे इसका उस तरह इससे बात करना और इसकी बात ना सुनना बुरा लगता है, लेकिन वो जाते हुए फॉक्स के लिए डेंजर पाउडर अपने साथ रख लेती है और उससे मिलने जाती है। फिर वो मिलते हैं तो वो उससे नेकलेस का पूछती है तो वो कहता है कि वो उससे प्यार करता है। ये सुन के गॉन उसे रिजेक्ट कर देती है और कहती है कि मैं जैलन से प्यार करती हूँ और उसे जैलन का बताती है और नेकलेस वापस करने लगती है। हेलन गॉन के बैग से पाउडर निकाल कर अपने फिंगर पर लगाता है और वो जलने लगती है। गॉन ये देखकर उसकी फिंगर पर रुमाल रखने लगती है तो हेलन बिना कुछ कहे गॉन के गले से नेकलेस उतार कर चला जाता है और गॉन को बहुत गिल्टी फील होता है। हमें पास्ट का एक सीन दिखाया जाता है जिसमें हेलन के डैड हेलन और तुषान की शादी कराना चाहते हैं, लेकिन हेलन क्वान से प्यार करता है तो वो मना कर देता है और वो इसी बात पे उनसे लड़ के अलग हो जाता है। एक दफ़ा गॉन यांजी के साथ होती है तो वो जैलन को टियान के साथ देखती है और गॉन उनके पास जाती है। फिर जैलन उसको सब बता देता है और वो गुस्से में वहाँ से चली जाती है और एक क्लब में जाके बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर लेती है और उसे एक लड़का ज़बरदस्ती अपने साथ कहीं ले आता है। फॉक्स लाइम का एक आदमी उसे देख लेता है और हेलन को बता देता है और हेलन उसे बचा लेता है और उसे अपने घर ले आता है। सुबह उठ के गॉन बहुत सैड होती है। हेलन उसे शॉपिंग पे लेकर जाता है, फिर भी उसका मूड ठीक नहीं होता। योजो गॉन को हेलन के साथ उसके फेवरेट सिंगर के कॉन्सर्ट पे भेजती है। फिर वो वहाँ जाते हैं और वहाँ गॉन बहुत अच्छा फील करती है। हेलन गॉन को वो नेकलेस देता है और वो उससे पहनने की रिक्वेस्ट करता है और गॉन मान जाती है। गॉन की नेक पे एक फ्लावर टैटू बनता है जिसकी सारी पेटल्स कंप्लीट होने के बाद गॉन को अपना लिवर ब्लड हेलन को देना होगा और ये टैटू 24 सालों में कंप्लीट होता है। गॉन इसे नोटिस नहीं करती। फिर हेलन गॉन को एक फॉक्स लाइम की पार्टी में लेके आता है और वहाँ गॉन बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर लेती है। हेलन गॉन को एक रूम में लेके आता है और बताता है कि फुल मून की रात क्या है। उस रात अगर हेलन अपने पार्टनर के साथ हुआ तो ही सारे फॉक्स अपने पार्टनर से मिल सकते हैं और उनके साथ हो सकते हैं। तो गॉन एकदम परेशान हो जाती है और हेलन उसका हाथ पकड़ के उसे तसल्ली देता है और गॉन उसे गुस्से से देखती है और एकदम से उसे किस कर देती है और बेहोश हो जाती है। यहाँ ये पता चलता है कि अगर कोई ह्यूमन फॉक्स को किस करता है तो वो फॉक्स की एनर्जी एब्जॉर्ब करने की वजह से ख़तरे में चला जाता है और उसकी जान भी जा सकती है। हेलन फ़ौरन गॉन को क्वैन के पास लेके जाता है और वो उसे एक स्पेशल मेडिसिन देता है और उसे इंजेक्शन लगाता है और गॉन ठीक हो जाती है। क्वैन कहता है कि हेलन और गॉन को एक साथ रहना होगा वरना साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, लेकिन गॉन कुछ नहीं सुनती और उसके घर से चली जाती है। सुबह जब वो उठती है तो उसके बाल झड़ने लगते हैं और वो हेलन के साथ रहने का फ़ैसला करती है। फिर वो दोनों साथ रहने लगते हैं और गॉन हेलन से बहुत क्लोज़ हो जाती है। एक दिन गॉन को हेलन के पास की पेंटिंग दिखती है जिसकी पिक्चर लेके वो हेलन के एक दोस्त से मिलती है और वो इसे हेलन के पास्ट का बताती है। गॉन सब सुन के बहुत इमोशनल हो जाती है और बिना हेलन से कोई बात किए वापस अपने घर आ जाती है।
दूसरी तरफ हेलन की मॉम तुशान से कहती हैं कि हेलन की ब्लाइंडनेस ठीक करने के लिए उसे फॉक्स से ही शादी करनी होगी। गॉन हेलन को अवॉइड करने लगती है। फिर हेलन उसे ज़बरदस्ती मिलता है और गॉन उससे पास्ट के सवालात करती है। हेलन गॉन को गले लगा लेता है और उसे प्रपोज़ करता है। फिर गॉन भी मान जाती है। हेलन गॉन के घर उसके पेरेंट्स से बात करने आता है, जिस पे उसके पेरेंट्स बहुत ज़्यादा खुश होते हैं क्योंकि हेलन बहुत ज़्यादा अमीर होता है। तुशान गॉन के पास आती है और कहती है, तुम्हें बचाने के लिए हेलन को अपनी जान देनी होगी। गॉन हेलन की जान बचाने का सोचती है और इसी दौरान जैलन भी एब्रोड से वापस आ जाता है और गॉन से सॉरी करता है। तो गॉन उससे हेल्प मांगती है और वो दोनों हेलन के घर जाते हैं और वो हेलन से कहती है कि वो अभी भी जैलन से प्यार करती है और नेकलेस दे देती है। हेलन ये सुन के बहुत ज़्यादा सैड हो जाता है और नेकलेस ले लेता है। सॉन्ग अपने डैड से तुशान से शादी करने का कहता है, लेकिन वो नहीं मानते, तो वो हेलन को डिस्ट्रॉय करने का सोच लेता है। फिर गॉन को एक लड़की मिलती है और वो एक नाइफ़ पर अपना ब्लड लगा के गॉन को मारने की कोशिश करती है, लेकिन एकदम जैलन आके उसे बचा लेता है और नाइफ़ उसके लग जाती है। जैलन की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है और गॉन बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है, तो वो हेलन से मदद मांगती है। हेलन जैलन को ठीक कर देता है, लेकिन बहुत ज़्यादा पावर यूज़ करने की वजह से उसकी अपनी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। गॉन उसका बहुत ज़्यादा ख्याल करती है और वो दोनों बहुत पास आ जाते हैं। गॉन हेलन को सब बताती है, तो हेलन उसे मारने का डिसीजन लेने पे माफ़ी मांगता है। दोनों शादी करने का फ़ैसला करते हैं और वो गॉन को नेकलेस पहनाता है तो वो ग्लो करने लगता है। ये इस बात को इंडिकेट करता है कि अब गॉन भी हेलन से प्यार करती है। हेलन के डैड भी उसे माफ़ कर देते हैं और उसे रॉयल की वापस दे देते हैं। और सॉन्ग को ये सब देख के तैश आ जाता है और वो अपने डैड को मार के उसका इल्ज़ाम हेलन को दे देता है। और शादी की रात पुलिस हेलन को पकड़ के लॉकअप में बंद कर देते हैं और हेलन के पास सॉन्ग आके हेलन को जहर दे देता है। क्वान अपने दोस्तों के साथ मिलकर हेलन को छुड़वाने की कोशिश करती है, लेकिन फिर उन्हें पता चलता है कि हेलन को जहर दे दिया गया है। तो कौन और यौन फैसला करते हैं कि वो अपनी सारी पावर हेलन को दे दें ताकि वो ठीक हो जाए। सॉन्ग रॉयल की ढूंढने में लगा होता है तो कौन झूठ बोल के उसे बुलाती है और जब सॉन्ग आ जाता है तो वो उसे मारने की कोशिश करता है, लेकिन तुशान बीच में आ जाती है और उसे रोक देती है और उसे बताती है कि वो हमेशा से ही उसे पसंद करती है। ऐसे वो अपने साथ सॉन्ग को भी मार देती है और दोनों गायब हो जाते हैं। यैन और कौन भी हेलन को लेकर कहीं गायब हो जाते हैं। फिर हमें सिक्स मंथ के बाद दिखाया जाता है कि कौन हेलन के घर में रहती है और उसी का वेट करती रहती है।
फिर वो एक ट्रिप पे जाने का फ़ैसला करती है। जब वो ट्रिप पे जाती है तो वहाँ उसे हेलन मिलता है और वो उससे बात करती है, लेकिन हेलन को कुछ भी याद नहीं होता। हेलन उसे यहाँ आने की वजह पूछता है और वो कहती है कि वो किसी का वेट कर रही है। हेलन उसे कहता है कि वो भी उसके साथ वेट करेगा और यहाँ इस सीज़न का एंड हो जाता है। Thank you so much for watching.